Hi everyone, so welcome back to my channel First Investment. और आज की वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं कि कल मंडे को हम लोग कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं। यस, कुछ Intraday स्टॉक्स होंगे और एक दो वो Intraday स्टॉक्स को आप अपने स्विंग trading के पर्पस के लिए भी लेकर जा सकते हैं। अगर आप लोगों को और स्विंग ट्रेड चाहिए तो मैंने दो स्टॉक्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए वीडियो फॉर्मेट के थ्रू पे, जिस पे मैंने लिखा हुआ है चार्ट ऑफ द वीक। उस वीडियो का आपको वीडियो पूरी पूरी आप लोगों को इस वीडियो के आखिरी में शो कर जाएगी, आप जाके वहां पर देख सकते हैं। ओके, सो आज हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप की बात करेंगे और कौन से स्टॉक्स पर हम लोग कल ट्रेड कर सकते हैं। सो चलिए सीधा स्टार्ट करते हैं और हम लोग सीधा मिलते हैं चार्ट्स की तरफ। सो, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं अपने फर्स्ट स्टॉक की, जिसका नाम है हिंदुस्तान कॉपर। यस, मैं अभी थोड़े आप लोगों को मेटल सेक्टर के स्टॉक्स प्रोवाइड करवा रहा हूं। जिस तरीके से हम लोगों ने रैली देखी थी, आप लोगों को दो मेटल सेक्टर के स्टॉक्स फ्राइडे सेशन में प्रोवाइड करवाए गए थे through our Instagram channel JSW steel and हम लोगों ने देखा था सेल, दोनों दोनों 10% तक की मूवमेंट दिखाई है। एंड अगर आप लोग और ऐसे ट्रेड्स चाहते हैं और एक्स्ट्रा ट्रेड्स चाहते हैं तो आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं सबसे पहले आर फर्स्ट स्टॉक की, जिसको हम डिस्कस करने वाले हैं, हिंदुस्तान कॉपर। क्लियरली आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने एक अप ट्रेंड देखा, एक क्लियर अप ट्रेंड था। उसके बाद एग्जैक्ट इस लेवल से ऑलमोस्ट 163, 164 के लेवल से हम लोगों ने एक डाउन साइड देखी। डाउन साइड देखने के बाद it created a double bottom, it created a double bottom type of scenario. उसके बाद हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, आप ये क्लियर ट्रेंड लाइन देख सकते हैं। यहाँ पर मल्टीपल बार सपोर्ट्स लिए, ठीक है। एंड अब यहाँ पर इवेंचुअली इसने अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया है, ठीक है, प्रीवियस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया है। अब यहां पर मैं आपको दिखाता हूं एक पैटर्न डेवलप हुआ है, जिस पैटर्न को हम लोग कहते हैं a cup and handle pattern. Okay, ये कप एंड हैंडल पैटर्न होता है, मैं आप लोगों को ड्रॉ करके दिखाता हूं तो आप लोगों के लिए इजी हो जाएगा यहां पर ये देखना। ओके, सी यहां पर आप इजीली देख पा रहे हैं, ये एक तरीके का कप एंड हैंडल पैटर्न है। ये इसका कप हो गया and this should be the handle. Handle का मैं कलर चेंज कर देता हूं तो आप लोगों को और समझ में आ जाए अच्छे से। ये देखिए, ये एक राउंडिंग बॉटम होता है, एक कप की फॉर्मेशन में होता है और उसके बाद उसका एक हैंडल होता है, मतलब दोबारा उस लेवल को एक बार रीटेस्ट करता है। रीटेस्ट करने के बाद जब एक ब्रेकआउट आता है तो हम लोग कहते हैं एक कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट आया है and it's a very good pattern to make a particular profit, ठीक है। सो आप यहाँ पर डेफिनेटली ट्रेड करके चल सकते हो। अभी इसने क्लियर ब्रेकआउट तो दे दिया है, हो सकता है कि कल के दिन यहाँ पर एक इनसाइड कैंडल बना दे, थोड़ा सा रीटेस्ट करने की कोशिश करे, बट आप इसे वॉच लिस्ट के अंदर रख सकते हैं। ये यहाँ से पर्टिकुलर स्टॉक बढ़िया रिटर्न दे सकता है, ठीक है। अब बात करें सर ये कहां तक जा सकता है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा 150 जो इसका हैंडल है, इस हैंडल का जो बॉटम है that is one fifty rupees and इस हैंडल का जो टॉप है that is 165। So almost पंद्रह रुपए है, तो पंद्रह रुपए की मूवमेंट इस लेवल से आ सकती है। सो ऑलमोस्ट अगर मैं फिफ्टीन रुपीज की मूवमेंट मान के चलूं तो 165 प्लस 15 होता है अराउंड 180 रुपीज। तो 180 रुपीज तक की मूवमेंट हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, जो कि हम लोगों को इस लेवल पे देखने को मिल सकती है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अपना 50% कवर कर चुका है, 50% अभी और बचा, मतलब 8 से 9 रुपए और मिल सकते हैं। इस स्टॉक को आप ट्रेड करके चल सकते हैं। कल अगर अपॉर्चुनिटी मुझे लग रहा है मिल सकती है, अगर मिलती है तो आप लोगों को एक अच्छा प्रॉफिट देकर जा सकता है। Okay, let's move to our next stock that is MOIL. MOIL limited की बात करें तो सेम टाइप ऑफ पैटर्न हम लोगों को यहां पर देखने को मिला। First of all let's move to our weekly time frame. Weekly time frame पे आप अगर यहां पर देखेंगे it's kind of formed a bullish head and shoulder pattern, ठीक है, एक bullish head and shoulder pattern, एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न जिसको हम बोलते हैं, इसने ये पैटर्न फॉर्म करा है। Let me draw that for you as well, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। ओके, देखिए यहां पर इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को फॉर्म करा है एंड यहां से हम लोग एक क्लियर ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर रहे थे एंड एक क्लियर ब्रेकआउट आया है एग्जैक्ट एट दिस लेवल और एक वीकली क्लोजिंग का ब्रेकआउट है। और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसने जो इसके ऊपर क्लोजिंग दी थी वो 2018 में दी थी, मतलब कम से कम हम मान के चल रहे हैं 2018 दिसंबर है तो 2019 बोल देते हैं, तो कम से कम दो साल बाद हम लोग यहाँ पर देखने की एक ब्रेकआउट आया on a weekly time frame, which is a very good sign. So let's move to our daily time frame और यहाँ पर चेक करते हैं कि किस तरीके से हम लोग ट्रेड करके चल सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर आप सबसे पहले देखिएगा स्टॉक ने करा क्या है। मैं एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को हटा देता हूं, आप यहां देखिएगा स्टॉक ने क्या करा है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं कि यहां पर एक लेवल पे, इस लेवल पे अराउंड सेकेंड मार्च 2021 पे इसने एक शार्प अप मूव दी थी, उसके बाद एक कंटिन्यूस फॉल हम लोगों ने देखी थी, उसके बाद दोबारा रिकवर करा और रिकवर करने के बाद अराउंड थर्ड मई पे, हम बात कर रहे हैं फोर्थ मई की, फोर्थ मई पे ये दोबारा आया एंड अगले दिन हम लोगों ने एक शार्प फॉल देखी, उसके बाद दोबारा मार्केट नीचे गया, ये पर्टिकुलर स्टॉक नीचे गया एंड फिर रिकवर करा with in a strong candle के साथ। मतलब मार्केट क्या कर रहा है, ये पर्टिकुलर स्टॉक हम लोगों को इंडिकेट क्या कर रहा है इस पूरी चीजें के साथ, हमें ये बता रहा है जितना नीचे जाने की कोशिश कर रहा है उतनी तेजी से ये बाउंस बैक कर रहा है और ऊपर के लेवल्स को ब्रेक कर रहा है। ये नीचे के लेवल्स को ब्रेक नहीं कर रहा, ऊपर के लेवल्स को, हायर लेवल्स को ब्रेक कर रहा है। यहां पर भी एक पैटर्न फॉर्म हुआ है, सेम टाइप ऑफ पैटर्न जैसे हम लोग कहते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। आपको मैं यहां पर क्लियरली दिखा देता हूं, see just wait a second.
ठीक है, ये एक कप हो गया एंड ये पर्टिकुलरली इसका एक हैंडल हो गया। ओके, सो इस पर्टिकुलर लेवल का हम लोगों ने एक ब्रेकआउट देखा है। अब आप सर बात करेंगे, सर आपने ये रेड कलर की कैंडल क्यों नहीं लिया, ये ब्लैक कलर बियरिश कैंडल क्यों नहीं लिया? बिकॉज आप देखेंगे जो इसकी क्लोजिंग हुई थी exact at this particular level पे हुई थी। ये देख रहे हैं इसकी क्लोजिंग, ये वाली कैंडल ऊपर गई थी बट क्लोजिंग नीचे ही देखने को मिली थी। सेम सिनेरियो हमें यहां पर भी देखने को मिला, इसकी क्लोजिंग एग्जैक्ट इधर देखने को मिली, बट जब ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट देखने के बाद उस लेवल पे सस्टेन नहीं करा एंड वो नीचे दोबारा आ गया। बट यहां पर डेली कैंडल पे एक क्लोजिंग भी देखने को मिली है, प्लस एक वीकली क्लोजिंग भी हमें देखने को मिली है, which is a very good sign. दोनों मेटल सेक्टर के स्टॉक्स हैं, दोनों को आप स्विंग trading के थ्रू भी बाय करके चल सकते हैं। ठीक है, आप दोनों को स्विंग trading के थ्रू बाय करके चल सकते हैं। टाटा स्टील निकल चुका है, जेएसडब्ल्यू स्टील निकल चुका है, जे, जे, जेएसएल निकल चुका है और सेल निकल चुका है। बट ये दो स्टॉक्स हैं जो अभी ब्रेकआउट दिए हैं, तो इन दोनों स्टॉक्स पे अगर आप मेटल पे ट्रेड करना चाहते हो तो इन दोनों स्टॉक्स पे कर सकते हो। ये दोनों के लिए मैं एक अच्छी सी डेडिकेटेड वीडियो और अपलोड कर दूंगा, डोंट वरी, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। ओके, सो ये दो स्टॉक्स हो गए हैं। अब इसके अलावा बात करते हैं हम लोग भारती एयरटेल की। भारती एयरटेल पे अगर आप यहाँ पर क्लियरली बेसिस पे देखेंगे, लेट मी रिमूव दिस, आप लोगों को और क्लियर हो जाएगा। ओके ओके सो मैंने ये रिमूव कर दिया। यहाँ पर आप देखिएगा ये डेली चार्ट ओपन है इस पर्टिकुलर स्टॉक का, एंड यहाँ पर आप देखिएगा स्टॉक ने सबसे पहले करा क्या है, इसने इस लेवल से एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद दोबारा इस लेवल पे रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करा, सो दैट रेजिस्टेंस, जो ये लेवल इसके लिए पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, ये इसके लिए अब सपोर्ट का काम कर रहा है। ओके, सो ये इसके लिए सपोर्ट का काम करने लगा। जब इस सपोर्ट को इसने इवेंचुअली ब्रेक करा, दैट सपोर्ट इसके लिए बिकम रेजिस्टेंस। ठीक है, इसके अलावा इसने दोबारा एक क्लियर एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ रीटेस्ट करा और दोबारा अप मूव ये कंटिन्यू कर रहा है। ठीक है, सो मैं इस सारी ड्राइंग्स को एक बार रिमूव कर देता हूँ और आप लोगों के लिए क्लियर दोबारा बना देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, अब आप देखिएगा इसने एक बार रीटेस्ट करा और अब ऊपर जा रहा है। आई थिंक यहाँ पर हम लोग एक बाइंग सेटअप जनरेट करके चल सकते हैं। ठीक है, सो जो मेरा टारगेट होगा वो टारगेट ऑलमोस्ट उसके लिए मैं वन आवर के टाइम फ्रेम पे चलता हूं एंड वन आवर के टाइम फ्रेम पे हम लोग चेक करते हैं कि सबसे पहले बाइंग कहाँ कर सकते हैं और टारगेट कहाँ पर एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। ओके, हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि आई थिंक ये मेरा एक टारगेट हो सकता है, इस पर्टिकुलर पॉइंट के आसपास मेरा एक टारगेट हो सकता है। वाई? बिकॉज यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि मल्टीपल रेजिस्ट सपोर्ट्स हम लोगों को यहाँ देखने को मिले और जब ये लेवल ब्रेक हुआ इसी लेवल से रीटेस्ट करके एक शार्प फॉल आई है। ठीक है, तो ये एक लेवल हो सकता है, एक जोन हो सकता है जहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक सेलिंग प्रेशर दोबारा आ सकता है, सेलिंग नहीं बट यहां से छोटा सा फॉल आ सकता है।
ठीक है। अब सर बाय कहां पर करें, आप देख सकते हैं कि दोबारा ऊपर गया और नीचे आने की कोशिश कर रहा है। अगर आप लोगों को ये कहीं इस लेवल पे मिलता है, मतलब 565, 564 के आसपास मिलता है, तो और अच्छे से आप लोग इसे बाय कर सकते हैं। बट अगर कल ये एक दो रुपये ऊपर भी खुले तो भी आप इस पर अपनी बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। मैं बात कर रहा हूं भारती एयरटेल की। ओके, अब बात करते हैं आर नेक्स्ट स्टॉक की, that is M N M. M N M की बात करते हैं and let me open a daily time frame. सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक क्लियर सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। हमने सारे टॉप्स को कनेक्ट करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, एक सारे बॉटम्स को करके एक रेंज डेवलप करी है। सो यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि जो सबसे पहले इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करता था वो उसके लिए सपोर्ट हो गया, सपोर्ट हो गया एंड सपोर्ट हो गया, और पहली बार भी बाउंस करा, दूसरी बार भी बाउंस करा, तीसरी बार भी चांस है कि यहाँ से बाउंस कर सकता है। ओके, सो अब बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज की जो यहाँ पर मुझे देखने को मिली है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर इसका जो ये वाला लो है और जो ये वाला लो है, ये डाउन साइड है, मतलब लोअर लो फॉर्म है। बट अकॉर्डिंग टू आरएसआई, अगर हम आरएसआई को क्लियरली चेक करते हैं तो यहाँ पर हमें ये इंडिकेट कर रहा है कि इस लेवल से एक अपमूव देखने को मिल रही है एंड आरएसआई पे हम लोगों को एक डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है। तो ये एक बुलिश डाइवर्जेंस है, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहां से एक मोमेंटम आ सकता है डेफिनेटली। अब बात करते हैं सर बाय कहां पर करना है। बाय आप देख सकते हैं स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। Around around let me open a pen. यहां पर आप देखिए स्टॉक ऊपर गया है, एक बार रिट्रेस लिया, उसके बाद एक नया हाई फॉर्म करा, अब यहां पर दोबारा एक रिट्रेस ले रहा है। सो यस, हम लोग इस रिट्रेस पे बाइंग करके चल सकते हैं। अगर एक दो रुपए नीचे मिलता है तो भी बाय कर सकते हैं, अगर दो तीन रुपए ऊपर मिलता है तो भी बाइंग करके चल सकते हैं। हमारे लिए ये जो लेवल है, ये वाला लेवल, ये वाला, एक सेकंड में और क्लियर बना देता हूं आप लोगों के लिए कि आपको समझ में आ जाए। आप इसे ना बाद में भी ट्रैक कर सकते हैं, अगर एक दो दिन बाद भी अगर ये इन लेवल्स के आसपास होता है तो भी ट्रैक करके ट्रेड कर सकते हैं। इस लेवल के ऊपर 15 मिनट के नीचे दो कैंडल की क्लोजिंग नहीं आनी चाहिए। दो कैंडल की क्लोजिंग अगर इस ब्लैक लाइन के नीचे यानी कि फाइव सेवन फिफ्टी एट के नीचे आती है तो हम लोग यहां पर मान के चल सकते हैं कि ये पूरा का पूरा सिनेरियो चेंज हो चुका है। अब मार्केट यहां से दोबारा नीचे गिर सकती है, ये स्टॉक नीचे दोबारा गिर सकता है। तो यहां पर हम लोग बाय करके चल सकते हैं। एक दो रुपये ऊपर या नीचे हमारा जो टारगेट होगा वो अराउंड होगा 772 से लेकर 775 के रेंज के बीच के अंदर। ओके, अब बात करते हैं लास्ट स्टॉक की जिसका नाम है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। ये स्टॉक है मेरे पास, बट ये मैंने स्टॉक किसी को रिकमेंड नहीं करा है शायद। I don't think कि मैंने रिकमेंड करा है या फिर मैंने अप्रैल की सीरीज पे किसी को रिकमेंड करा हो तो करा हो। यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को वीकली क्लो बेसिस पे लेकर चाहता हूँ, आप देखिएगा एक शार्प अपमूव हम लोगों को ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थर्टी रुपीज से सिक्सटी सेवन, मतलब ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट की अपमूव देखने को मिली है। एंड उसके बाद एक फॉल आया, फॉल आने के बाद एग्जैक्ट अपने गोल्डन रिट्रेसमेंट रेशियो जो कि 1.8% होता है फिबोनाची रिट्रेसमेंट रेशियो के अकॉर्डिंग। यहाँ पर इसने रिटेस्ट करा एंड यहाँ से कंटिन्यूस बाइंग हम लोग देख रहे हैं। अब इसने एक इंपॉर्टेंट मेजर लेवल के ऊपर वीकली क्लोजिंग करी है, जो कि इसका लेवल होता है अराउंड 38.2% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट रेशियो। इसके ऊपर वीकली क्लोजिंग देखने को मिली है। अब यहाँ पर एक बाइंग हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट स्टॉक को ये सिक्सटी रुपीज से लेके सिक्सटी फाइव रुपीज तक लेकर जा सकता है। बात करते हैं डेली चार्ट्स पे ट्रेड कैसे करना है। सो आप यहाँ देख सकते हैं इसने एक ब्रेकआउट दिया, हो सकता है एक बार यहाँ पर रीटेस्ट करे। करंट प्राइस की अगर मैं बात करूं तो 56.5 रुपीस का इसका करंट प्राइस है। ट्रेड अगर ये एक बार रीटेस्ट कर सकता है 55.65, मतलब एक रुपए नीचे आ भी सकता है एक बार ट्रेड करने के लिए।
Low battery, please charge.
सो अगर एक बार ये नीचे आता है रीटेस्ट करने के लिए तो भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं। यस, आप लोग थोड़ा हायर लेवल्स पे बाय कर रहे हैं स्टॉक को मेरे अकॉर्डिंगली, बट आप लोग का क्वांटिटीज के साथ ट्रेड कर सकते हैं। इंट्राडे में भी शायद मुझे लग रहा है ये कल मोमेंटम दे दे, अगर नहीं देता है तो वॉच लिस्ट के अंदर रखिए, within a couple of days अच्छी बाइंग इस पे आ सकती है, क्योंकि इसने एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट दिया और उसके ऊपर वीकली क्लोजिंग देखने को मिली है। सिक्सटी रुपीज का पहला टारगेट है और अकॉर्डिंगली 64 टू 65 रुपीज का हमारा सेकंड टारगेट होगा, जो मुझे लगता है अगर आप लोग स्विंग trading के थ्रू लेकर जाएंगे तो अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। सो आई होप मैंने आप लोगों के स्टॉक्स के डाउट्स तो सारे क्लियर कर दिए होंगे। दो स्टॉक्स Instagram पे और प्रोवाइड हो जाएंगे। और इसके अलावा बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के। सो आई होप ज्यादातर आप लोगों को पता होगा कि मैंने थर्सडे पे आप लोगों को बताया था कि हम लोगों ने निफ्टी पे 14,700 का कॉल ऑप्शन बाय करके रखा हुआ है and we are still holding that 14,700 का कॉल ऑप्शन, ठीक है।
Low battery, please charge.
सो आप इसके थ्रू यहां पर ट्रेड करके चल सकते हैं।
Power off.
ओके, आई थिंक यहां पर एक कंटिन्यूअस ब्रेकआउट आ सकता है। क्यों आ सकता है, एक मैं आप लोगों को डिसीजन बताता हूं। देखिए, let's move to a weekly time frame. Weekly time frame पे जब मैं आया, यहां पर आप क्लियर एक चीज देखिएगा, स्टॉक ने करा क्या, let me close RSI। आप देखिएगा स्टॉक कर क्या रहा था। सबसे पहली चीज हम लोग यहां पर देख रहे थे कि ये हर कैंडल जो देख रहे हैं वो एक इनडिसाइसिव कैंडल देख रहे हैं। हर कैंडल एक इनडिसाइसिव कैंडल हम लोगों को देखने को मिल रही है। उसके बाद आप देखिएगा ये एक स्ट्रॉन्ग फॉल हमें देखने को मिली। फॉल देखने के बाद हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे हैं, इसने एक ऊपर से एक शूटिंग स्टार कैंडल फॉर्म करी है अपर वीकली चार्ट्स पे। सो क्या इसका मतलब है, अगर ये वाली कैंडल, ये जो बुलिश कैंडल देख रहे हैं, अगर ये बुलिश कैंडल नहीं बनती और इस कैंडल के नीचे एक गैप डाउन ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिलती कोई भी कैंडल की निफ्टी में, सो यहां पर हम लोग मान के चलते हैं एक शार्प फॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट हुआ क्या इसके अकॉर्डिंगली, एक इसके ऊपर एक गैप डाउन ओपनिंग दिखी और इसके ऊपर पूरी की पूरी जाके इसने क्लोजिंग दी है। And I think it's a very good sign to trade in Nifty. यहां पर हम लोग देख सकते हैं एक अच्छी बाइंग आ सकती है निफ्टी के अंदर। लेट्स मूव टू निफ्टी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे।
पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखिए, सबसे पहले मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं जो कि आप लोगों को यहां पर क्लियरली विजिबल हो गई होगी। उसके अलावा मैं एक लाइन और ड्रॉ करता हूं जो कि ये लेवल है, ठीक है। एंड इसके अलावा लास्ट लाइन जो कि एग्जैक्ट ये लेवल पे आती है, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ओके, ये लेवल पे अब आप देखिएगा ये ट्रेंड लाइन हम लोगों को एक स्ट्रिक्टली फॉलो करते हुए देखने को मिलती है। पहले हम लोग कंटिन्यूसली एक लोअर लोज लोअर हाइज के फॉर्मेशन में थे, येस और नो, ये क्लियर हो गया। उसके अलावा ऊपर गया नीचे आया, डबल बॉटम भी क्रिएट करा, ये भी आप लोगों को बता चुके हैं। जब lower low lower high formation आया, उसके बाद एक डबल बॉटम, एक बुलिश पैटर्न फॉर्म करा, तो जो उसका प्रीवियस तरीके से प्राइस एक्शन को फॉलो कर रहा था, मतलब बियरिश प्राइस एक्शन को फॉलो कर रहा था, उससे चेंज होकर अब ये higher highs and higher lows form कर रहा है ऑन अ रेगुलर बेसिस। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं, आपको यहाँ पर विजिबल होगा। अब क्या करना है, यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली ट्रेड लेकर चल सकते हैं। अगर अब लोग वेट करते हैं, अगर ये 14,850 के ऊपर 15 मिनट की कैंडल का ब्रेकआउट दे देता है, एक अच्छी बाइंग मोमेंटम इसके अंदर आ सकती है 14,850 के ऊपर, बिकॉज यहाँ पर एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। बट अभी भी एक बाइंग सेटअप है, अगर ये 14,700 पे दोबारा आ जाए या 8750 पे भी आ जाए तो भी मैं स्टॉक को बाय करूंगा, इंडेक्स को बाय करूंगा, बिकॉज आई एम बुलिश. मेरे लिए बियरिश कब होगा या फिर मेरा स्टॉप लॉस कब हिट होगा, मेरा स्टॉप लॉस तब हिट होगा जब इसकी क्लोजिंग 14,600 के नीचे हमें देखने को मिलेगी, वो भी डेली कैंडल की। जिस दिन डेली कैंडल की क्लोजिंग 14,600 के नीचे मिल गई, मैं अपने लॉसेस के साथ एग्जिट कर लूंगा। अदरवाइज मैंने इंडेक्स को होल्ड करा हुआ है एंड आई थिंक ये बहुत बढ़िया रिजल्ट दे सकता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी पे ट्रेड करने की कोई सलाह नहीं है, निफ्टी पे ट्रेड करने की सलाह है। बैंक निफ्टी पे आप क्लियरली देख सकते हैं इसके सारे ब्रेकआउट्स अभी फेल हो रहे हैं एंड ये तमीज से अभी काम नहीं कर रहा है। सो मैं बैंक निफ्टी पे ट्रेड करने की सलाह नहीं दूंगा। अगर ट्रेड करना है तो मैं आप लोगों को बता देता हूं किस तरीके से किस लेवल पे जाके ट्रेड करना है। आई थिंक आप बाय कर सकते हो अगर 15 मिनट की कैंडल ये 33,000 के ऊपर क्लोज करती है, ठीक है, 33,000 के ऊपर अगर 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज करती है, you can go for a buy, but otherwise इस पे कोई ट्रेड नहीं लेना है। अगर नीचे जा रहा है तो भी ट्रेड नहीं लेना, ऊपर इस 33,000 के नीचे है तो कोई ट्रेड आपको लेना नहीं है, सेल साइड में भी ट्रेड नहीं लेना है। ओके, आप लोग बाय करना चाहते हैं तो 33,000 के ऊपर कर सकते हैं, अदरवाइज बैंक निफ्टी में कोई ट्रेड नहीं है। निफ्टी पे अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती हैं। ओके, सो आई गेस मैंने आप लोगों को सारी नॉलेज यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी होगी कि कल मार्केट किस तरीके से रह सकती है। आई थिंक मार्केट भी कल पॉजिटिव रह सकती है और वहां पर आप लोगों को अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। सो, तब तक के लिए thank you guys so much. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है, ये सीरीज तो मैं कंटिन्यू कर ही रहा हूं, इसके साथ मैं सोच रहा हूं कि आप लोगों को और स्विंग ट्रेड्स प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूं। So please let me know अगर आप लोग ये और चीजें चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं। प्लस एक इंपॉर्टेंट चीज और, जिस तरीके से मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि लॉकडाउन हर हफ्ते एक्सटेंड हो रहा है, यूपी में एक्सटेंड हो रहा है, दिल्ली में हम लोग देख रहे हैं एक्सटेंड हो रहा है, हर हफ्ते एक्सटेंड हो रहा है, तो यहाँ पर लोगों की शॉप्स ऑफिसेस नहीं खुल रहे हैं, वो लोग एक इनकम जनरेट नहीं कर पा रहे हैं।
उससे हो क्या रहा है, लोगों के पास पैसा नहीं आ पा रहा है। तो मैं अब क्या प्लान कर रहा हूं, मैं प्लान कर रहा हूं कि उन लोगों को एक साइड इनकम प्रोवाइड करवाई जाए। बट सिर्फ इनकम पे आ जाना और बिजनेस को नहीं समझना वो सबसे ज़्यादा रिस्की होता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ऑलरेडी पता है। तो मैं अब से क्या करने वाला हूँ, मुझे थोड़ा टाइम चाहिए, यस डेफिनेटली, बट मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ यूट्यूब के अंदर within a couple of weeks, और जहां पर मैं आप लोगों को बिल्कुल बेसिक टू स्टॉक मार्केट कैसे एंटर करना है, कौन सा अकाउंट बेस्ट है, अकाउंट में कौन से मार्केट ऑर्डर्स पे ट्रेड करना है, कैसे आप विदाउट माई हेल्प 100, 200, 500 रुपए दिन का अर्न कर सकते हो अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो। सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाएंगी मेरे रियल लाइफ के थ्रू। मैंने जीरो इन्वेस्टमेंट से स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा कमाया है, जीरो रुपीज लगा के स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा कमाया है without doing any trading. So ये सारी बेनिफिट्स, ये सारे मैं आप लोगों के क्लियर करूंगा सीक्रेट्स, तो आप लोग पेशेंटली वेट करिए। अगर आप लोग ये सारी चीजें चाहते हैं तो please let me know on a comment section. अगर इस वीडियो के अंदर थाउजेंड लाइक्स आते हैं सो प्लीज मैं आप लोगों के लिए ये और वीडियोस जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करूंगा। So guys thank you so much, आप लोग मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं जिस तरीके से आप लोग मुझे हेल्प कर रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल को ग्रो करने में। So please do subscribe this channel and मैं आप लोगों से मिलता हूं अगली वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय।